सुप्रभातम। आप सभी स्वस्थ रहें। इस मंगल कामना के साथ मैं जय किशोर सिंह आज निबंध की रूपरेखा लेकर आपके समक्ष उपस्थित हूँ। विद्यार्थियों, निबंध लेखन का कोई निश्चित नियम नहीं है, फिर भी कुछ आवश्यक नियम बनाए जा सकते हैं। निबंध की एक रूपरेखा तैयार करने के पश्चात विषय के प्रतिपादन में कठिनाई नहीं होती है। निबंध के किसी भी विषय को हम मन ही मन अगर तीन भागों में बांट लें तो विषय प्रतिपादन में सुविधा होती है। विद्वानों ने सामान्यतः निबंध लेखन हेतु तीन भागों या तीन तत्वों की चर्चा की है, जिसमें पहला तत्व है प्रस्तावना या भूमिका। भूमिका में विषय की स्थापना, सीमा एवं प्रभावकारी शैली रखी जाती है। प्रारंभ करने के पूर्व किसी कवि की पंक्ति या पंक्तियाँ लिखना महत्वपूर्ण होता है। दूसरा तत्व है विस्तार। विस्तार निबंध का प्राण होता है। इसमें सभी अलग-अलग विचारों को अलग-अलग अनुच्छेद में लिखा जाना चाहिए। तीसरा तत्व है उपसंहार या निष्कर्ष। निष्कर्ष निबंध का अंतिम एवं विशिष्ट तत्व है। इसमें विस्तार की बातों को संक्षेप में रखा जाता है। इसी के अंतर्गत किसी विद्वान के कथन को रखा जाता है। इसी तत्व पर निबंध का आकर्षण निर्भर करता है। निबंध के उपर्युक्त महत्वपूर्ण तत्वों के साथ ही मैं अपनी कक्षा स्थगित करता हूँ और आपके लिए यह गृह कार्य है कि आप समय का महत्व विषय पर तीन सौ शब्दों में एक निबंध लिखेंगे। जय हिंद, जय भारत।